बची हुई रोटी का आज हम एक ऐसा स्नैक बनाएँगे जो आपको बहुत पसंद आएगा और आप हमेशा इसे बची हुई रोटी के साथ बनाना पसंद करेंगे। ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार होने वाली है तो बिल्कुल भी मिस ना करें। तो चलिए आज की ये रेसिपी शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे ये बची हुई रोटियाँ ली हैं जिसका हम ये स्नैक बनाएँगे। आपके घर में भी अगर रोटी बच गई है या नहीं भी बची है तो भी आप ये स्नैक बना सकते हैं ताज़ी रोटी से। तो बची हुई रोटी को हम क्या करते हैं, इस पर थोड़ा सा प्रिक कर देते हैं, यानी इसमें छेद कर देते हैं, क्योंकि हम इसे फ्राई करेंगे और अगर आप ऐसे ही रोटी को फ्राई कर देंगे तो उसके बाद क्या होगा, वो फूल जाएगी पूड़ी की तरह एकदम गुब्बारे जैसे। तो हमें ऐसा नहीं करना है, रोटी को फूलने नहीं देना है, रोटी को हमें प्लेन ही रखना है। इसकी वजह से हम इसमें प्रिक कर रहे हैं, यानी छेद कर रहे हैं। आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से इसमें प्रिक कर दिया है हर तरफ। आपने देखा होगा जैसे पिज़्ज़ा बेस में भी प्रिक करते हैं हम लोग, उसी तरह से हमें रोटी को प्रिक करना है। अब इस रोटी को हम फ्राई कर लेते हैं। जैसे पैन पिज़्ज़ा होता है ना, उसका नीचे की जो लेयर होती है बड़ी ही क्रिस्पी सी होती है, उसी तरह से हम रोटी को भी फ्राई कर देते हैं। बस रोटी को आपको डायरेक्टली गर्म तेल में डाल देना है और इसे हल्का सा फ्राई कर देना है। रोटी तुरंत ही फ्राई हो जाएगी। आप देख सकते हैं इतना प्रिक करने के बावजूद भी रोटी थोड़ी सी फूल ही गई है, लेकिन इतनी नहीं फूली है। अगर आप प्रिक नहीं करेंगे तो ये पूरी फूल जाएगी। तो बस इसका जो ऑयल है, एक्सेस ऑयल निकाल देते हैं और इसे हम साइड में रखते हैं। रोटी को फ्राई करने के बाद इस पे हम क्या करते हैं, टोमेटो केचप लगा देते हैं। मैं यहाँ पे टोमेटो केचप का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो पिज़्ज़ा सॉस भी ले सकते हैं, लेकिन ये होममेड हम पिज़्ज़ा बना रहे हैं तो इसमें टोमेटो केचप का ही स्वाद ज़्यादा अच्छा आता है। टोमेटो केचप को हम फैला देते हैं। केचप को आप अच्छे से फैला दें। केचप को फैला देने के बाद हम इस पर चीज़ डालेंगे। तो जो आपके पास चीज़ अवेलेबल है आप वो डाल सकते हैं। जैसे मेरे पास ये चेडर चीज़ है जो कि बहुत ही अच्छा टेस्ट देती है। अगर ये वाला चीज़ नहीं है तो आप प्रोसेस चीज़ ले सकते हैं, चीज़ के स्लाइस भी ले सकते हैं। फिर इस पर हम गार्निश कर देते हैं कुछ वेजीज़। जैसे सबसे पहले हम इस पर प्याज डाल देते हैं, प्याज के क्यूब्स डाल देते हैं। पिज़्ज़ा अगर दिखने में सुंदर लगता है तो खाने में भी मज़ा आता है, तो आप अपने पसंद के इस टाइम पे कोई भी वेजीज़ डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे बिल्कुल बेसिक वाली चीज़ें डाली हैं, जैसे प्याज हो गई, साथ में कैप्सिकम डाल दिया है और ये कैरेट डाल दिए हैं यानी गाजर, और ऊपर से थोड़ा कॉर्न डाल देते हैं क्योंकि कॉर्न जो है बच्चों को बहुत पसंद आता है और कॉर्न का फ्लेवर भी अच्छा लगता है खाने में पिज़्ज़ा। तो इस तरह से हम कॉर्न भी डाल देते हैं। कॉर्न डालने के बाद आप चाहें तो इस पर स्प्रिंकल कर सकते हैं थोड़ी सीजनिंग भी, लेकिन सीजनिंग हर किसी के पास होती नहीं है अवेलेबल घर में, तो मैंने यहाँ पे इस्तेमाल नहीं की है, आप चाहें तो कर सकते हैं। और चीज़ में ऑलरेडी काफ़ी सॉल्ट होता है, प्लस केचप में भी सॉल्ट होता है, तो मैंने सॉल्ट का इस्तेमाल भी नहीं किया है। अब इसको सीधा हम बेक करेंगे। बेक करने के लिए आप कोशिश करें कि पुरानी कढ़ाई का ही इस्तेमाल करें, क्योंकि बेकिंग के टाइम पे बर्तन ख़राब होने के चांस होते हैं। फिर इसमें स्टैंड रख देते हैं और स्टैंड के ऊपर आपको एक प्लेट रख देनी है।
फिर इसका ढक्कन लगा के इसे हमें बेक करना होगा कम से कम पंद्रह मिनट के लिए। तो मैंने यहाँ पे कांच का लिड लिया है जिसकी वजह से दिखाई देता रहेगा कि चीज़ कितना मेल्ट हुआ है। हमें जब तक ही मेल्ट करना है जब तक पूरी तरह से चीज़ जो है अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता। बीच में ढक्कन खोल के हम क्या करते हैं, इसमें पानी डाल देते हैं। पिज़्ज़ा के ऊपर नहीं डालें, कढ़ाई के अंदर डाल दें एकदम थोड़ा सा पानी। उससे क्या होगा, कढ़ाई बहुत गर्म है, आप जैसे ही पानी डालेंगे इसमें भाप बनने लगेगी और भाप की वजह से चीज़ जो है पूरी तरह से और कम्प्लीटली और अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं चीज़ यहाँ पे एकदम अच्छे से मेल्ट हो गई है, तब तक ही आपको इसे बेक करना है। तो बस इतना ही हमें बेक करना था और चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जानी चाहिए पिज़्ज़ा की। उसके बाद हम पिज़्ज़ा को निकाल देते हैं और ये देखिए मैंने इसे पीसेस में भी काट लिया है। बहुत ही टेस्टी पिज़्ज़ा बनता है क्योंकि नीचे की जो रोटी है वो काफ़ी क्रिस्पी है, ऊपर काफ़ी सारा चीज़ डला हुआ है ओवरलोड, और साथ में वेजीज़ का भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपको भी आज की ये बची हुई रोटी का पिज़्ज़ा पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।